हेलो बच्चों, अभी मैं तुम्हें जो क्वेश्चंस कराने जा रहा हूँ ये सारे क्वेश्चंस JEE Advanced के आए हुए क्वेश्चंस हैं। और पहला क्वेश्चन जो है वो 2019 JEE Advanced में पूछा गया है। तो जो मैं क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहा हूँ सॉल्व कराने के लिए, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनसे मैं ये समझ रहा हूँ कि ऐसे मिलते जुलते क्वेश्चंस फिर आ सकते हैं, ठीक है, जिसमें कुछ खास कॉन्सेप्ट है। तो ऐसे क्वेश्चंस मैं ज़्यादातर ले रहा हूँ ताकि आप लोगों को मैक्सिमम फ़ायदा हो जाए नेक्स्ट JEE Advanced exam में, ठीक है। तो ये जो पहला क्वेश्चन है इसमें क्या लिखा हुआ है देखो, zero to pi by two three under root cos theta under root cos theta plus under root sine theta की पावर फाइव, इसको आपको इंटीग्रेट करना है। और इसके पहले जो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, यहाँ पर पावर फाइव नहीं है तब कैसे सॉल्व करते हैं ये आप लोग जानते ही हो, पर यहाँ पर पावर फाइव हो गया है, ऐसी पावर सिक्स हो जाए, पावर सेवन हो जाए, तो हम लोग सॉल्व कैसे करें इस क्वेश्चन से हम लोग ये सीखेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए, और ये सब्जेक्टिव में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इसे आई मान लेते हैं। आई बराबर कितना, जीरो से पाई बाई, जब भी कोई क्वेश्चन ऐसे आया करे ना उसको आई मान करके तब आगे बढ़ा करो, ठीक है। और मैंने तुम लोग को बताया था कि सबसे पहली कौन सी प्रॉपर्टी है जो हमें यूज़ करने की कोशिश करनी चाहिए, मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है जब मैंने डेफिनेट इंटीग्रेशन में प्रॉपर्टी वाला पढ़ाया था, या जेईई मेन वाला जब मैंने क्लास लिया था जेईई मेन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, तो मैंने उसमें आप लोगों को बताया था कि जब भी ए, ए कोई प्रॉपर्टी लगाने का समय आए और आपको डायरेक्टली ना पता चले कौन सी प्रॉपर्टी लगानी है, तो a to b f x d x बराबर a to b f of a plus b minus x वाली प्रॉपर्टी हम लोग को यूज करनी चाहिए, है ना। तो वही वाली प्रॉपर्टी अगर यहाँ पर हम यूज कर दें, देखते हैं क्या होता है, है ना। तो a plus b minus x, तो जहाँ जहाँ थीटा है वहाँ पर a plus b minus theta use करना, क्योंकि यहाँ पर x नहीं यूज हुआ है, थीटा यूज हुआ है, तो a plus b minus theta, तो a plus b minus theta जब यूज करोगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर आएगा आपका जो है three under root cos pi by two minus theta, तो यहाँ पे साइन थीटा हो जाएगा और नीचे अंडर रूट साइन थीटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जहाँ पर थीटा है वहाँ पर आप pi by two minus theta लिख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर कॉस थीटा और पावर फाइव हो जाएगा, ठीक है। और जनरली हम लोग क्या करते हैं, जब ये वाली प्रॉपर्टी लगाते हैं और कुछ बदला हुआ सा आ जाता है तो हम लोग उन दोनों को ऐड कर देते हैं, ये आप लोगों को पता ही है। तो अभी सब कुछ ऐसे ही चल रहा है, मतलब अभी कुछ खास हमने नहीं किया इस क्वेश्चन में, बस सिंपली ऐड कर दिया। तो जीरो से पाई बाई टू, ठीक है, और इन दोनों को जब ऐड करोगे तो भाई थ्री तो बाहर निकल आएगा, और जब इन दोनों को ऐड करोगे तो under cos theta plus under root sine theta और नीचे under root sine theta plus under root cos theta की पावर फाइव है, तो कट जाएगा थोड़ा सा, और ये बनेगा under root sine theta और plus under root cos theta की पावर फोर। पावर फोर क्यों हो रहा है आपको पता चल रहा है ना, क्योंकि पावर फाइव है और यही सेम चीज़ ऊपर लिखा होगा, जब दोनों को जोड़ोगे तो कट के पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर समस्या ये आती है आखिर इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाए। ये एक नया पार्ट हो गया इस क्वेश्चन में। तो तुम्हें क्या लगता है क्या करना चाहिए इस क्वेश्चन में? अब तुम इसे ओपन करोगे तो फंस जाओगे। तो एक काम करते हैं, अंडर रूट कॉस थीटा अगर कॉमन ले लें तो बाहर निकलेगा कॉस स्क्वायर थीटा बन के निकलेगा, और जो कि ऊपर जाके सेक स्क्वायर थीटा बन रहा है। और ये हमने कैसे जाना, अपने एक्सपीरियंस से जाना, क्योंकि हम लोग ने ऐसा क्वेश्चन बहुत सॉल्व कर रखा है कि जहाँ पर सब कुछ टैन थीटा के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और ऊपर सेक स्क्वायर थीटा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर टू आई बराबर थ्री जीरो से पाई बाई टू और नीचे रूट कॉस थीटा जब कॉमन लोगे अंदर से तो पावर फोर लगा होने की वजह से कॉस स्क्वायर थीटा बाहर आएगा और अंदर क्या बनेगा, अंडर रूट टैन थीटा और प्लस वन की पावर फोर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अब देखो यहाँ पर कुछ समझ में आ रहा है कि अब सॉल्व हो जाएगा, हम लोग क्वेश्चन के ऊपर हावी होने लगे, ठीक है। अब समझ में आ रहा है कि अब आंसर आने वाला है। सेक स्क्वायर थीटा के फॉर्म में हो गया और नीचे under root tan theta plus one, ठीक है बच्चों। जब एग्जाम में आएगा तो ऐसे ही आप लोग सब कुछ सब कुछ टैन थीटा के फॉर्म में बदल जाए और ऊपर कहीं से सेक स्क्वायर थीटा आ जाए, ये चीज़ ध्यान रखिए हमेशा, ठीक है। तो चलो अब इसके बाद क्या करने वाले हैं, अब इसके बाद आ, क्या मानना चाहते हो, टैन थीटा बराबर टी स्क्वायर मान लें या root tan theta plus one को ही टी मान लें। अगर root tan theta plus one को टी मानोगे तो बाद में कैलकुलेट करने में आसानी होगी, और टैन थीटा को अगर तुम टी स्क्वायर मानोगे तो टी प्लस वन की पावर फोर बना रहेगा, थोड़ा सा शायद कैलकुलेशन इधर उधर हो जाए। तो एक काम करते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए under root tan theta plus one को ही टी मान लेते हैं, ठीक है। इससे क्या फ़ायदा होगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखो क्या आ रहा है, sec square theta d theta बराबर डी टी, ठीक है। हम्म, इसको डिफ्रेंशिएट किया, ये आ गया, और sec square theta d theta बराबर two under root tan theta और डी टी, और अंडर रूट टैन थीटा की वैल्यू टी माइनस वन रख देंगे ना, क्योंकि हमें राइट में तो टी के फॉर्म में सब कुछ चाहिए ना बच्चों। तो ये हो गया sec square theta d theta की वैल्यू ये आ गई है ना। अब हम इसका यूज़ कर लेंगे और इसका यूज़ कर लेंगे इस एक्सप्रेशन में, और हम बड़े आसानी से अब इसे सॉल्व कर सकते हैं। कितना आ रहा है, टू आई बराबर बोलो थ्री, और sec square theta d theta बराबर ये रखना है, मतलब कितना हो जाएगा ज़ीरो से पाई बाई टू और टू T minus one d t और नीचे t की पावर फोर। यहाँ तक क्लियर है ना, सब कुछ t की फॉर्म में हो गया, आप तो बड़े आसानी से सॉल्व हो सकता है। और हाँ एक चीज़ और, ये जीरो से पाई बाई टू ये गलत है, इसको सही भी तो करना पड़ेगा। जब हम t वेरिएबल में ले आ रहे हैं तो जब थीटा बराबर ज़ीरो है तो t बराबर वन होगा, क्योंकि अब यहाँ पे हमें t के फॉर्म में सब कुछ रखना है ना, मतलब लोअर लिमिट और अपर लिमिट t की होनी चाहिए ना। जब हम कुछ मान लेते हैं ना भाई, ये देखो यहाँ पर थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है, ठीक है, और उसमें t के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है, और थीटा और t का रिलेशन ये है, तो थीटा की वैल्यू जीरो होगी तो t की वैल्यू वन होगी, और थीटा की वैल्यू पाई बाई टू होगी तो t की वैल्यू इन्फानाइट होगी, बस ऐसे बदल गया, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर देखो टू आई बराबर, या इसमें सिंपली आई बराबर कहते हैं, आई बराबर थ्री, ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, ठीक है, तो थ्री फ्रॉम वन से इन्फानाइट और t की power minus three minus t की power minus four d t, यहाँ तक हम पहुँच गए। अब इसके बाद हम बड़े आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। देखो बच्चों यहाँ पर i की वैल्यू कितनी आएगी, i की वैल्यू आएगी थ्री और t की पावर माइनस थ्री को जब इंटीग्रेट करो कितना आएगा, t की power minus two upon minus two और माइनस टी की power minus three upon minus three, ऐसे आएगा, है ना, फ्रॉम वन से इन्फानाइट। इसको थोड़ा सा और अच्छे से लिख दिया जाए, कितना आएगा, one upon minus two t square और plus one upon three t cube from one से इन्फानाइट, और इन्फानाइट रख दो तो भाई ये जीरो जीरो हो जाएगा, तो थ्री इंटू जीरो माइनस और फिर वन रख दो तो one upon minus two plus one upon three, ऐसा हो जा रहा है, ठीक है। मतलब कितना जा रहा है, three into one upon two minus one upon three, और ये आ जाएगा कितना, आ, नीचे सिक्स थ्री है ना, और माइनस टू, और ये वन बाई टू आ जा रहा है, हाँ वन बाई टू करेक्ट, तो वन बाई टू इसका आंसर फाइनल होता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन आया था इसका आंसर वन बाई टू के बराबर हो जाएगा, और ये सब्जेक्टिव में था पॉइंट फाइव इसका आंसर कर देना था, ठीक है। तो बच्चों ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमने इसको सॉल्व किया। अगर फाइव पावर नहीं होती तो ठीक है, तो ये तो स्कूल लेवल पे क्वेश्चन हो जाता, पावर पावर फाइव है इसकी वजह से ये थोड़ा सा अच्छे लेवल पे क्वेश्चन जा रहा है, ठीक है। ऐसी पावर सेवन हो जाए, पावर नाइन हो जाए, पावर सिक्स हो जाए, जो भी हो जाए, तो पहले अपना a plus b minus x वाले प्रॉपर्टी का यूज़ करो, उससे जो भी फायदा हो रहा है, जो भी बदलाव आ रहा है, अगर बदलाव आ रहा है तो जोड़ दो, आई और आई को जोड़ दे जोड़ दोगे प्रॉपर्टी लगाने के बाद तो कुछ फ़ायदा अक्सर हो जाता है। तो बस वही हमने किया और बड़े आसानी से इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है। चलो अब इसके आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये है, let bracket x be the greatest integer less than or equal to x, then at which points, point या points, the function fx बराबर x cos pi x plus bracket x is discontinuous, correct? तो ये जो फंक्शन दिया हुआ है ना, ये कितने जगहों पर किन किन पॉइंट्स पर डिसकंटिन्यूअस है ये आपको पता लगाना है, और x की वैल्यू दे रखी है, x बराबर माइनस वन, x बराबर जीरो, x बराबर टू, और x बराबर वन, ठीक है। तो इनमें से कौन से पॉइंट पर ये डिसकंटिन्यूअस है ये आपको पता लगाना है। कैसे पता लगाओगे? देखो यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ है एफ एक्स बराबर एक्स कॉस पाई और एक्स प्लस ब्रैकेट एक्स, ठीक है। अब x बराबर माइनस वन पे चेक करना है, जीरो पर चेक करना है, टू पर चेक करना है, वन पे चेक करना है। तो एक काम करते हैं, इसी कॉन्टिन्यूटी को हम अलग अलग सारे पॉइंट्स पर जल्दी जल्दी चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो माइनस वन पे जब चेक करोगे तो x बराबर माइनस वन पर मतलब f माइनस वन कितना आ रहा है, f माइनस वन की वैल्यू कितनी आ रही है भाई, माइनस वन और कॉस पाई और minus one plus minus one मतलब माइनस टू, ऐसा आ रहा है सीधा सीधा। और कॉस टू पाई कितना होता है, कॉस माइनस टू पाई आएगा, कॉस माइनस टू पाई बराबर कॉस टू पाई और कॉस टू पाई बराबर कॉस जीरो, कॉस जीरो वन होता है। तो कुल मिला के ये माइनस वन के बराबर है, करेक्ट। तो बराबर ना, ये वन हो जाएगा और वन इंटू माइनस वन, ठीक है। तो f of minus one plus h करोगे तो ये कितना आएगा, मतलब एच टेंडिंग टू जीरो है, यहाँ पर हम आर एच एल निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो माइनस वन प्लस एच कर दोगे और कॉस पाई, तो माइनस वन प्लस एच करोगे तो माइनस वन प्लस एच कर लो, माइनस वन प्लस एच, और यहाँ माइनस वन प्लस एच करोगे तो माइनस वन ही रहेगा, ठीक है। अच्छी बात है। आप देखो डायरेक्टली आंसर निकाल लो यहाँ से, है ना। अब यहाँ पर देखो माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा, minus one minus one minus two हो जाएगा, तो minus two plus h minus two ही हो जाएगा, कॉस माइनस टू एच भाई कॉस टू पाई बन जाएगा, minus cos minus two pi तो cos two pi, cos two pi one होता है, और ये यहाँ पे जीरो तो ये माइनस वन ही हो जाएगा, ठीक है। डायरेक्टली कर लो, ठीक है। F minus one minus h करके देखो जरा, तो ये कितना जाएगा, माइनस वन माइनस एच, इधर तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, कॉस पाई कॉस और यहाँ पे पाई और माइनस वन माइनस एच रख रहे हो ना, तो माइनस वन माइनस एच रखोगे तो यहाँ पर देखो पाई के साथ क्या आ रहा है, माइनस वन माइनस एच, और जब माइनस वन माइनस एच करोगे तो यहाँ माइनस टू आ जाएगा। माइनस वन माइनस एच अगर यहाँ रखोगे तो वो माइनस वन से थोड़ा छोटा है और वो माइनस टू के बराबर बन जाएगा। ये ज़रा सा भी छोटा हुआ किसी इंटीजर से ना तो और पीछे चला जाता है, तो माइनस वन माइनस एच इस माइनस वन से थोड़ा सा छोटा है तो जाहिर सी बात है कि ये माइनस टू बन जाएगा, ठीक है। तो ये कितना बन जाएगा देखो, माइनस वन माइनस एच तो चलो ठीक है माइनस वन आने वाला है क्योंकि एच टेंडिंग टू जीरो है, और यहाँ पर देखो कितना आ रहा है, माइनस थ्री आ रहा है, है ना। एच को जीरो ही मान लेंगे, अब यहाँ पर जीरो मानने में कोई बुराई थोड़ी ना है, तो माइनस थ्री और कॉस माइनस थ्री पाई मतलब cos three pi, cos three pi बराबर कॉस पाई, कॉस पाई बराबर माइनस वन, तो minus one into minus one बराबर वन आ जा रहा है, ठीक है। समझ आ रही बात? देख लो भाई यहाँ पे कॉस थ्री पाई आ रहा है, ठीक है, कॉस माइनस थ्री पाई आ रहा है, तो कॉस माइनस थ्री पाई बराबर कॉस थ्री पाई, और कॉस थ्री पाई की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, तो minus one into minus one that is equal to plus one. तो इसका मतलब ये हो माइनस वन पे ये जो फंक्शन दिख रहा है ना ये डिसकॉन्टिन्यूअस है, करेक्ट। माइनस वन पर ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस है। अच्छा अब जीरो पर देखो जरा, जीरो एक्स द्वारा जब जीरो रखोगे तो जीरो यहाँ रखोगे तो जीरो इंटू समथिंग जीरो ही आने वाला है, zero plus h into something zero ही आने वाला है, zero minus h into something करोगे तो जीरो ही आने वाला है, क्योंकि बाहर जीरो है यार। ये डिसकॉन्टिन्यूस और कॉन्टिन्यूस क्या फर्क पड़ता है, बाहर जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो जाहिर सी बात है कि जीरो इंटू समथिंग जीरो ही आने वाला है, तो R H L L H L value सब बराबर हो जाएगा, तो जीरो पर तो ये कॉन्टिन्यूस है, और हमें पता लगाना है कि भैया कहाँ कहाँ पर डिसकॉन्टिन्यूस है। समझ में आ रही बात? अच्छा अब देखो जरा एक्स बराबर टू पर, एक्स बराबर टू यहाँ रख के देखो, एफ टू, ऐसे ही आइडिया लगाओ यार, एफ टू बराबर कितना होगा, एफ टू बराबर होगा यहाँ पे two two four, f four pi two into, और देखो ये कॉन्टिन्यूस फंक्शन है और ये डिसकॉन्टिन्यूस फंक्शन हो सकता है या है कहीं कहीं पर, ठीक है। तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, बस ये जीरो नहीं होना चाहिए। अगर जीरो नहीं है तो ये डिसकॉन्टिन्यूटी आ सकती है, अगर जीरो ही है तो भाई जीरो भी चेक करना है तो जीरो प्लस एच जीरो और जीरो माइनस एच तीनों लगभग सेम है यार। हाँ लगभग जीरो वाली क्वान्टिटी को किसी फाइनाइट नंबर से मल्टीप्लाई करोगे यार कहाँ तक कहाँ पहुंचोगे, जीरो के पास ही पहुंचोगे, ठीक है। तो जीरो की जीरो पर तो ये चलो कॉन्टिन्यूस आ रहा था, पर टू पर देखो अब टू टू का गुणा अगर वन से करोगे तो वन आएगा, टू का गुणा जीरो से करोगे तो जीरो आएगा, टू का गुणा माइनस वन से करोगे तो माइनस टू आएगा, ठीक है, two into minus one minus two. तो अगर यहाँ पर जीरो नहीं है, टू के अलावा कोई नंबर है, तो अगर ये डिसकॉन्टिन्यूस होगा तो पक्का का ये जो है डिसकॉन्टिन्यूस होने वाला है। तो जरा टू पे चेक कर लो, टू पे कितना आएगा। अब देखो इसे हमें टू पर चेक करना है कि ये टू पर कॉन्टिन्यूस है या डिसकॉन्टिन्यूस है, तो चलो फिर वो तीनों चीज़ें कर ली जाएं इसके लिए। हम्म तो टू पर अगर हम इसे चेक करें, इसे नीचे ले आता हूँ, ठीक है, हम टू पर चेक करने जा रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी जल्दी बताओ एफ टू कितना आएगा, एफ टू बराबर आएगा टू इंटू कॉस पाई और टू प्लस टू, और cos four pi, cos four pi कितना होता है, वन होता है ना, cos four pi one, one into two two, ये टू हो जाएगा। अच्छा एफ टू प्लस एच देख लो कितना आ रहा है भाई, एफ टू प्लस एच यहाँ पे टू प्लस, और ये limit h tending to zero understood है, ठीक है, तो मान के चलो यार two limit h tending to zero क्या लिखे हैं उसे अभी हम, तो कॉस पाई और यहाँ पर टू प्लस एच आ जाएगा, हम्म और यहाँ पर भी टू प्लस एच करोगे तो टू ही आ जाएगा। तो फाइनली ये क्या, क्या बन रहा है, ये टू बन रहा है, कैसे, कॉस फोर प्लस एच, तो कॉस फोर ही मान लो उसे, है ना, कॉस के अंदर पाई लगा हुआ है, फिर फोर प्लस एच को इसको फोर मान लोगे, cos four pi, cos four pi फिर से one, one into two plus h, one into two मतलब टू। अच्छा एफ टू माइनस एच देख लो भाई, f two minus h, f two minus h को जब चेक करोगे तो ये आएगा two minus h cos pi और two minus h plus one. देखो लोग ये कैसे आ गया, जब टू माइनस एच रखोगे तो यहाँ पे टू माइनस एच होगा, और यहाँ पे जब टू माइनस एच होगा मतलब टू से थोड़ा सा कम है तो ब्रैकेट उसे वन के बराबर बना देगा, ठीक है। तो ये थ्री माइनस एच मतलब कॉस थ्री पाई बन जाएगा। कॉस थ्री पाई की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, तो minus one minus one into two और ये माइनस टू के बराबर, और ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस हो गया एक्स बराबर टू पर, ठीक है। तो एक्स बराबर टू पर भी ये डिसकॉन्टिन्यूस हो गया, हाँ, देखो बाहर अगर जीरो होता तो zero into something, zero into something, zero into something, वो जो समथिंग है ना वो फाइनाइट है, तो जीरो के पास अगर बाहर कुछ लिखा हुआ है तो ये कुछ भी हो जाए भाई, बाउंडेड फंक्शन है ना, कुछ भी करने वाला है यार, डिसकॉन्टिन्यूस भी होगा तो बाहर जीरो या जीरो प्लस एच या जीरो माइनस एच से मल्टीप्लाई होगा, वही सेम नंबर जीरो ही आएगा। तो यहाँ पर ये फंक्शन जो है माइनस वन पे भी डिसकॉन्टिन्यूस हुआ और प्लस टू पे भी डिसकॉन्टिन्यूस हुआ। इसी तरीके से जब तुम प्लस वन पे चेक करोगे तो इस पर भी ये डिसकॉन्टिन्यूस डिसकॉन्टिन्यूस निकलेगा, क्योंकि एफ वन बराबर क्या हो जाएगा, one plus one cos two pi, F one बराबर one, F one plus H बराबर भी वन ही आएगा। और एफ वन माइनस एच करोगे तो यहाँ पे तो वन माइनस एच होगा, यहाँ पे वन माइनस एच और यहाँ पे कितना हो जाएगा जीरो। समझ में आ रही बात? अगर तुम वन पर एल एच एल चेक करोगे तो यहाँ पर क्या लिख दोगे, वन माइनस एच लिख दोगे, ठीक है। चलो मैं इसको नीचे लिख के दिखा देता हूँ, ठीक है। हम्म तो चलो मैं यहाँ पे करता हूँ। तो भाई एफ वन बराबर कितना आएगा, one into cos two pi मतलब वन, वन इंटू वन बराबर वन आएगा। एफ वन प्लस एच भी ऐसे सॉल्व करोगे तो ये भी वन आएगा, और F one minus H check करोगे तो यहाँ पर वन माइनस एच और यहाँ पर कॉस, जब वन माइनस एच करोगे तो पाई के अंदर कितना आएगा, पाई के अंदर आएगा वन माइनस एच और प्लस जीरो, ठीक है। तो ये कितना होगा डायरेक्टली बताओ, कॉस पाई हो जाएगा, यहाँ पे वन माइनस एच बचेगा तो एच को जीरो कर देंगे, एच को जीरो कर लेंगे तो कॉस पाई, कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, तो वन इंटू माइनस वन ये माइनस वन आ रहा, तो इसका मतलब ये फंक्शन वन पे भी डिसकॉन्टिन्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन था इसका जो आंसर है कि ये आ, सिर्फ ज़ीरो को छोड़ के बाकी सब जगह डिसकॉन्टिन्यूस होगा। और चूंकि इसमें बताना था कि कहाँ कहाँ पर ये डिसकॉन्टिन्यूस है, तो ये तीन जगहों पर डिसकॉन्टिन्यूस है, ठीक है। तो इसमें मल्टीपल चॉइस सही थे, तो ए सी और डी इसमें सही हो गए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा ये है प्रोबेबिलिटी का। प्रोबेबिलिटी में इस तरह का क्वेश्चन तुमने अक्सर देखा होगा, जेईई मेन में भी इस तरह के क्वेश्चन आ चुके हैं, है ना। तो ये सब जो क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं ना, ऐसे क्वेश्चंस को अच्छे से लगा लो, अगर आएगा तो एग्जाम में पक्का करके आना, है ना। वेन डायग्राम पर क्वेश्चन आसान बनते हैं, है ना। ऑब्लिक ऑब्लिक लिख गए ऐसे डरना मत, बहुत आसान होता है। मैंने तुम लोगों को पढ़ा रखा है प्रोबेबिलिटी में कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, है ना। तो क्या दिया हुआ है, X and Y be two events such that P X बराबर one by three, P X oblique Y बराबर वन बाई टू और पी वाई ऑब्लिक एक्स बराबर टू बाई फाइव। Then फिर इनमें से बताना है कौन कौन से ऑप्शन सही हैं। देखो क्या करना है, पहला क्या दिया हुआ है, पी एक्स बराबर वन बाई थ्री लिखो। पी एक्स ऑब्लिक वाई का मतलब होता है, इसका मतलब क्या होता है, P X intersection Y upon P Y, ठीक है। इसकी वैल्यू वन बाई टू दे रखी है। इसका मतलब क्या होता है, पी वाई इंटरसेक्शन एक्स मतलब एक्स इंटरसेक्शन वाई, ये सब फार्मूला तुमने पढ़ रखा है अच्छी तरीके से, है ना। इसकी वैल्यू टू बाई फाइव दे रखी है। अब जब इतना इन्फॉर्मेशन दे रखा है तो बचा क्या है यार, पी एक्स वैल्यू यहाँ रख दो, इसकी वैल्यू निकल जाएगी, इसके लिए यहाँ रख दो, पी वाई की वैल्यू निकल जाएगी, पूरा का पूरा वेन डायग्राम तैयार हो जाएगा। फिर इनमें से कोई दिक्कत नहीं होगी ऑप्शन चेक करने में, ठीक है।
तो देखो यहाँ पर एक वेन डायग्राम ही तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर ये x है और ये y है, देखते हैं क्या क्या आता है, ठीक है। जब इसको तुम यहाँ रखोगे और वन बाई थ्री को जब इधर मल्टीप्लाई करोगे तो x इंटरसेक्शन y की वैल्यू कितनी रहेगी, one by three into this, तो टू बाई फिफ्टीन, ठीक है। समझ में आ रहा है ना। देखो इसमें हम लोग क्या करने जा रहे हैं, इसको हम यहाँ पर रख रहे हैं, ठीक है। तो P X intersection Y is equal to two by five into one by three, है ना, ठीक है। ये इधर चला गया है ना, तो ये कितना बन गया टू बाई फिफ्टीन, तो ये टू बाई फिफ्टीन हुआ। कैसे, एक्स और वाई के इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी टू बाई फिफ्टीन है, ठीक है। और जब टू बाई फिफ्टीन यहाँ रख दो तो पी वाई मिल जाएगा। देखो ध्यान से, पी वाई बराबर कितना जाएगा, पी वाई बराबर, अब यहाँ से देखो पी वाई बराबर कितना जाएगा, उधर चला गया, और two into two into X intersection Y two by fifteen, ये कितना हो जाएगा फोर बाई फिफ्टीन, ठीक है। ये पूरा फोर बाई फिफ्टीन है, तो फोर बाई फिफ्टीन में से टू बाई फिफ्टीन घटा दो, ये टू बाई फिफ्टीन इधर का पार्ट, अरे पूरा का पूरा फोर बाई फिफ्टीन है ना पी वाई, तो फोर बाई फिफ्टीन में से इतना घटा दो तो इतना बचेगा, तो उधर वाले की प्रोबेबिलिटी टू बाई फिफ्टीन है, ठीक है। अच्छा पी एक्स, पी एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री में से टू बाई फिफ्टीन घटा लो, तो वन बाई थ्री में से टू बाई फिफ्टीन घटाओगे तो कितना आएगा, ये आएगा फाइव माइनस टू, मतलब थ्री बाई फिफ्टीन, ठीक है। समझ में आ रही बात। तो ये थ्री बाई फिफ्टीन है, इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए तो अब वेन डायग्राम हमारा पूरा हो गया। अब हम बड़े आसानी से ऑप्शंस चेक कर सकते हैं कि इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। तो चलो करते हैं जल्दी से। देखो इसका मतलब क्या हुआ, P X dash intersection Y upon P Y. देखो ध्यान से, फार्मूला लगा दो जो तुम्हें आता है फार्मूला। तो इसकी वैल्यू निकालनी है पहले वाले ऑप्शन के लिए, और P P X dash intersection Y, X के बाहर और वाई में टू बाई फिफ्टीन, पता है ना इस ये कहाँ कौन सी जगह होती है। एक्स डैश इंटरसेक्शन वाई का मतलब एक्स के बाहर हो पर वाई के अंदर हो, एक्स के बाहर का वाई से कॉमन, तो एक्स के बाहर का वाई से कॉमन ये टू बाई फिफ्टीन, तो टू बाई फिफ्टीन, और नीचे पी वाई, पी वाई की वैल्यू कहाँ है, पी वाई की वैल्यू फोर बाई फिफ्टीन कहाँ है, फोर बाई फिफ्टीन ये निकाला था, ये निकाला था ना फोर बाई फिफ्टीन, तो फोर बाई फिफ्टीन कर दो, तो इसकी वैल्यू वन बाई टू आ रही है, तो इसका मतलब ये पहला वाला ऑप्शन सही, करेक्ट। हम्म ऐसे दूसरा वाला देखो, X intersection Y, X intersection Y two by fifteen, नहीं गलत हो गया। एक्स यूनियन वाई, इन तीनों को जोड़ो जरा, इन तीनों को जोड़ो कितना आएगा, three by fifteen, two by fifteen, two by fifteen, three two five Three to five, five to seven, seven by fifteen. क्या ये सेवन बाई फिफ्टीन है? नहीं, गलत। अच्छा, पी वाई बराबर four by fifteen, P Y बराबर फोर बाई फिफ्टीन हो गया। देखो कितना आसान क्वेश्चन है। तुम लोग जबरदस्ती डरते रहते हो, सोचते हो प्रोबेबिलिटी बड़ा अजीब सा चैप्टर है। अरे यार प्रोबेबिलिटी में अगर वेन डायग्राम क्वेश्चन आ गया ना तो बहुत आसान होता है। तो तब तैयार करके रखना। देखो वेन डायग्राम एकदम पक्का तैयार करके रखो, छोटा सा होता है क्वेश्चन, टफ नहीं बना पाते एग्जामिनर। तो वेन डायग्राम पक्का करो। ऐसी मैं तुम लोगों को जो लगवा रहा हूँ हर लेक्चर में कुछ कुछ बताता रहूँगा कि क्या है जो तुम लोगों को अधिक पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। तुम लोग पूछते रहते हो कमेंट बॉक्स में, तो उसी को लेकर के मैं थोड़ा अपने लेक्चर में थोड़ा सा बोल देता हूँ कि जिस तरह क्वेश्चन बार बार दिख रहे हैं, जेईई मेन में भी दिख रहा है, एडवांस में भी दिख रहा है, उस तरह क्वेश्चंस तो अच्छे से पढ़ ही लो। अगर उस तरह क्वेश्चन आएंगे तो पक्का करके आना, ठीक है। हाँ तो चलो आप आगे बढ़ते देखते हैं और कौन सा क्वेश्चन है। तो ये चलो हो गया। तो इसका आंसर जो है हमारा ए और डी हो जाएगा, ठीक है। चलो अब इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा ये है, क्या लिखा हुआ है, f is such that R to R is a twice differentiable function such that f double dash is greater than zero. जैसे तुम्हारे दिमाग में तुम्हारे सामने f double dash is greater than zero आ जाए, इसका मतलब ये कॉन्केव अपवर्ड ग्राफ है या डेरिवेटिव इंक्रीजिंग फंक्शन है, मतलब स्लोप लगातार बढ़ रहा है। स्लोप पहले कम था, ज़्यादा था, ज़्यादा था, ज़्यादा ज़्यादा और बहुत ज़्यादा, तो कम से ज़्यादा की तरफ स्लोप बढ़ रहा है तो f double dash is greater than zero, ठीक है। तो जब कभी ऐसा होता है तो जब जब f double dash greater than zero दिया हो तो मतलब स्लोप एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, लगातार स्लोप बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। तो f double dash is greater than zero for all x belong to real number, ठीक है। हाँ अच्छी बात है, कॉन्केव अपवर्ड है। एफ वन बाई टू बराबर वन बाई टू और एफ वन बराबर वन, ठीक है। इसका जो ग्राफ बनेगा वो कैसा बनेगा, वन बाई टू पर वाई की वैल्यू वन बाई टू और वन पर वन, ठीक है। मतलब कुल मिला के ग्राफ यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, तो ये one by two comma one by two है और ये वन कॉमा वन है, ठीक है। इसको ऐसे मिला देंगे। वैसे इसका स्लोप पता है कितना है, इसका जो स्लोप है, इसका स्लोप कितना है, इसका स्लोप वास्तव में one minus one by two, one minus one by one है, ठीक है। इसका स्लोप वन के बराबर है, ठीक है। और ये जो फंक्शन एफ है ना, ये ट्वाइस डिफरेंशिएबल है, मतलब कॉन्टीन्यूअस हो गया, कॉन्केव नेचर है ही इसमें, है ना। तो भाई बच्चे यहाँ से यहाँ तक, मतलब इस इन दोनों पॉइंट से पास हो रहा है, इस ये लाइन नहीं है, ये लाइन करनी है, ये तो मैं दिखा रहा हूँ इसका स्लोप वन है। ग्राफ कुछ ऐसा पास कर रहा होगा, ध्यान दो, ऐसे इस टाइप से, है ना, कुछ ऐसा पास कर रहा है, है ना। तो वन बाई टू पे वाई की वैल्यू वन बाई टू है, वन पे वाई की वैल्यू वन है, तो इस तरह से जा रहा है। बच्चों देखो कहीं ना कहीं पर एक ऐसा पॉइंट जरूर होगा, तुम्हें याद आ रहा है लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम आपने पढ़ा था, रोलेस थ्योरम पढ़ा था, याद आ रहा है?
तो कोई ना कोई अल्फा जरूर होगा जहां पर स्लोप वन के बराबर होगा, मतलब फंक्शन में कहीं ना कहीं एफ डैश अल्फा की वैल्यू वन के बराबर होगा, ठीक है। कहीं ना कहीं स्लोप इसके इसके स्लोप के बराबर जरूर होगा, एटलीस्ट एक जगह तो होगा ना ऐसा। F dash alpha must be equal to one, है ना। एफ डैश अल्फा तुम्हें पता है ना, F B minus F A upon B minus A, F dash X की वैल्यू होती है और एक्स की वैल्यू और बी के बीच में, वो L M Lagrange's mean value theorem की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो जब भी ऐसा ग्राफ दिख रहा है तो ये मतलब इसका स्लोप वन है, इस पॉइंट से इस इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाओगे इसका स्लोप वन है, तो बीच में कोई ना कोई ऐसा पॉइंट जरूर होगा अल्फा जहां पर स्लोप वन के बराबर है, ठीक है। और यहां पर यह भी देखो कि जहां बीच में स्लोप वन है और स्लोप एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ध्यान दो, एफ डैश एक्स एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ध्यान दो, एफ डैश एक्स जो है वो एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। हाँ, इंक्रीजिंग फंक्शन की क्या प्रॉपर्टी, अब ये कैसे मैंने कहा, क्योंकि F double dash is greater than zero, जब F double dash is greater than zero तो F dash X increasing function है, जब F dash X greater than zero है तो एफ एक्स इंक्रीजिंग फंक्शन है। पकड़ो मेरी बात, जब F triple dash X greater than zero है तो F double dash X increasing function है, ठीक है। F triple dash X greater than zero है तो एफ डबल डैश एक्स जो होता है वो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है। अगर दसवां डेरिवेटिव ग्रेटर देन जीरो है तो नवा डेरिवेटिव इंक्रीजिंग फंक्शन है, उसके एक पहले वाला जो फंक्शन है ना वो इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। तो F double dash greater than zero है तो इसका मतलब F dash X increasing function, और जो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है वो हमेशा अपनी वैल्यू बढ़ाता चला जाता है, तो पक्की बात है ये एफ डैश अल्फा से तो अधिक होगा ही होगा यार, समझने की कोशिश करो, एफ डैश अल्फा से तो अधिक होगा ही क्योंकि एक्स अल्फा से अधिक है भाई। अगर F dash X increasing function है तो पक्की बात है अल्फा के जितना हम उधर जाएंगे स्लोप बढ़ता जाएगा। इंक्रीजिंग, अरे इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए एफ डैश एक्स इंक्रीजिंग है तो एफ डैश एक्स की वैल्यू लगातार बढ़ती जाएगी, अल्फा के उस साइड में वन आ रहा है, और जाहिर बात अगर x की वैल्यू अल्फा से ज़्यादा है तो पक्की बात है F dash X F dash alpha से अधिक होगा। और यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं, देखो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि F dash one must be greater than F dash alpha, क्यों? क्योंकि वन तो उधर है ना। हाँ, तो यहाँ पर अगर F dash X increasing function है, F dash X increasing function है और वन अल्फा से ज़्यादा है तो अल्फा पर जो वैल्यू आ रही है वो आ, कम होगी और वन पे जो वैल्यू आ रही है वो ज़्यादा होगी, और स्लोप इंक्रीजिंग फंक्शन है, स्लोप लगातार बढ़ रहा है, अल्फा पहले आ रहा है वन बाद में आ रहा है, तो इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए क्या होगा कि अल्फा पे स्लोप की वैल्यू कम होगी क्योंकि स्लोप एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो पहले स्लोप कम होगा बाद में स्लोप ज़्यादा होगा क्योंकि स्लोप इंक्रीजिंग फंक्शन है, F dash X increasing function है क्योंकि F double dash is greater than zero दिया हुआ, तो यहाँ पर स्लोप यहाँ के स्लोप से अधिक ही होगा क्योंकि स्लोप लगातार बढ़ता जा रहा है। तो ठीक है, F dash one must be greater than zero, हम इतना तो कह ही सकते हैं, F dash one is greater than one, ठीक है। तो इसका आंसर ये चौथा वाला हो जाएगा फाइनल। समझ में आई बात?
और डायरेक्टली ये स्लोप वन था तो जब कॉनकेव अपवर्ड नेचर है तो जाहिर सी बात है यहाँ इसका स्लोप इसके स्लोप से ज़्यादा ही होगा यार, साफ साफ दिख रहा था, ये सब करने की भी ज़रूरत नहीं थी। जब कॉनकेव अपवर्ड ग्राफ है तो इसका स्लोप इस स्लोप से ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो इसका स्लोप वन है तो उसका स्लोप वन से भी ज़्यादा होगा, साफ साफ दिख रहा था, हो गया काम खत्म, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, आसानी से हो गया। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, the least value of alpha belong to real for which four alpha x square plus one by x greater equal to one for all x greater than zero. तो इसमें दिया हुआ है the least value of x all x greater than zero, कोई भी पॉजिटिव एक्स के लिए ये एकदम सही है। तो four alpha x square plus one by x की वैल्यू हमेशा वन से ज़्यादा है, ये कब पॉसिबल है? और दिया हुआ है for all x greater than zero, किसी भी एक्स की वैल्यू जीरो से जो ज़्यादा है उसके लिए हमेशा ग्रेटर इक्वल टू वन आ रहा था। पक्की बात है यार कि एक्स वैल्यू अगर हंड्रेड रख दें <coughs> तो वन बाई हंड्रेड और यहाँ पे हंड्रेड रख दोगे तो हंड्रेड का स्क्वायर से जो कितना बड़ा क्वान्टिटी है। तो अल्फा तो निगेटिव होगा नहीं, अल्फा अगर निगेटिव हो तो हंड्रेड पर ये ग्रेटर इक्वल टू वन कैसे आएगा? तो यहाँ दिख रहा है कि अल्फा तो पॉजिटिव है, अल्फा पॉजिटिव, अल्फा को पॉजिटिव होना पड़ेगा। क्यों होना पड़ेगा? क्योंकि एक्स की वैल्यू अगर तुम हंड्रेड ले लो, थाउजेंड ले लो और ये वन से बड़ा हो तो ये तभी पॉसिबल है जब अल्फा पॉजिटिव हो यार। तो अल्फा पॉजिटिव है, ये अंडरस्टूड हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। ये दिया हुआ कि ये ऑलवेज ग्रेटर इक्वल टू वन है, इसका मतलब ये हुआ कि एफ एक्स बराबर four alpha x square plus one by x की मिनिमम वैल्यू भी वन से ज्यादा है। साइन एक्स की वैल्यू जैसे एग्जांपल के लिए sine x greater equal to minus one होता है तो इसका मतलब क्या निकलता है, sine x greater equal to minus one का मतलब ये निकलता है साइन एक्स की जो मिनिमम वैल्यू है वो भी माइनस वन के बराबर या उससे ज्यादा है। Sine x greater equal to minus one, sine x greater equal to minus one का मतलब है कि साइन एक्स की जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस वन के बराबर या उससे ज्यादा है, ठीक है। ये ग्रेटर इक्वल टू माइनस वन का मतलब क्या हुआ कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू वो माइनस, ये ग्रेटर और इक्वल टू वन का मतलब ये हुआ कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो वन है या वन से ज्यादा है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल लेते हैं, इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल के दिखा देंगे कि वो वन या वन से ज्यादा है, ठीक है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू कैसे आएगी भाई, ये ग्रेटर इक्वल टू वन इसको होना है तो इसका मतलब इसकी मिनिमम वैल्यू भी वन के बराबर या वन से ज़्यादा है, ठीक है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू चलो निकाल लेते हैं। तो मिनिमम वैल्यू निकालने का फंडा क्या है, आ, इसको सॉल्व कर लो, eight alpha x minus one upon x square, इसको ज़ीरो कर देते हैं तो इससे आ जाता है एक्स क्यूब बराबर वन बाई एट अल्फा, इससे आ जाएगा एक्स बराबर वन अपॉन टू अल्फा की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। ऐसा कर लेते हैं, हाँ। और फिर एफ डबल डैश एक्स निकाल लेते हैं पता लगाने के लिए, तो एट अल्फा प्लस और वन बाई एक्स स्क्वायर को तुम वो करोगे तो plus two upon x cube आ जाएगा। समझ में आ रही बात? देख लो, जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है।
तो भाई x तो पॉजिटिव है ही, अल्फ़ा तो पॉजिटिव है ही। अगर अल्फ़ा पॉजिटिव यहाँ से नहीं पता समझ पाओगे तो यहाँ पर नेगेटिव करने लगोगे, ठीक है। तो फिलहाल ये पॉजिटिव है, डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव है, f double dash is greater than zero आ चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ग्राफ बन रहा होगा वो कुछ ऐसा बन रहा होगा, है ना, ठीक है। तो ये जो x आ रहा है ना, x पावर वन अपॉन टू की अल्फ़ा की पावर वन बाई थ्री, इसी x पर इस पूरे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू मिलेगी। ये जो हमने एफ एक्स मान रखा तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, तो एफ एक्स की मिन वैल्यू, मिन वैल्यू आएगी फोर अल्फा और उसका स्क्वायर, पता है ना जब x की वैल्यू ही पता लग गई, ठीक है, फोर अल्फा एक्स स्क्वायर और प्लस वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स करोगे तो टू अल्फा की पावर वन बाई थ्री। ये एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू है, ठीक है। तो जब एफ एक्स इसकी मतलब इसी जिसे हमें एफ जिसे हमने एफ एक्स मान लिया था, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो भी वन से अधिक हो, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो ये है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू ये आ गई और ये भी वन वन के बराबर या वन से ज़्यादा होना चाहिए। समझ में आ रही बात भाई? This is greater equal to one कहा गया था, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है ना वो भी वन के बराबर या वन से अधिक होना चाहिए, ठीक है। तो ये लगा दिया कॉन्सेप्ट, है ना। अच्छा चलो ठीक है, अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। कितना आएगा ये, ये टू फोर ये कट जाएगा, अल्फा अपॉन अल्फा की power two by three plus two alpha की power one by three greater equal to one, और ये अल्फा की पावर वन बाई थ्री हो जाएगा, और ये दोनों मिल करके थ्री अल्फा की power one by three greater equal to one हो जाएगा, और यहाँ से आएगा alpha power one by three greater equal to one by three या alpha greater equal to one by twenty seven. समझ में आ रही बात? अल्फा की value greater equal to one by twenty seven, मतलब अल्फा की जो मिनिमम वैल्यू है वन बाई ट्वेंटी सेवन होनी चाहिए, उससे अधिक होनी चाहिए, ठीक है। तो हमें हम लोग यहाँ पर इसको देख करके क्या लिख सकते हैं कि अल्फा की जो मिनिमम वैल्यू होगी वो वन बाई ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ये इसका आंसर फाइनल होता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर वन बाई ट्वेंटी सेवन कहाँ है, ये वाला आंसर इसका फाइनल सही हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों जो ये लिखा हुआ है ना ये क्वेश्चन, ये इस तरह का क्वेश्चन बुक्स में तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ा रिपीटेड है ये क्वेश्चन, है ना, तो आप लोग तैयार रहा करो, कभी रिपीटेड आ जाए कभी नॉन रिपीटेड आ जाए, है ना। आप अपना कॉन्सेप्ट अच्छा से क्लियर किए रहो और कई साल के क्वेश्चंस को आप लोग खुद भी देख लो और लगातार देखते रहा करो किस तरह के क्वेश्चंस लगातार रिपीट हो रहे हैं। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको आप जिस टाइप क्वेश्चंस है ना, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस करना चाहिए। कुछ टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस ऐसे हैं जैसे वेन डायग्राम अभी हमने सॉल्व किया प्रोबेबिलिटी में, है ना, फंक्शन में रेंज वाला जो क्वेश्चन होता है, है ना, क्वाड्रेटिक का जो रेंज वाला क्वेश्चन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अक्सर दिखाई दे जाता है, है ना। आ, तो इस तरह के क्वेश्चंस लगाते हुए प्रैक्टिस करते हुए थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा हम लोगों को किस तरह के क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं, और जो तुम्हारा जब एग्जाम होगा अगर उसमें ऐसा कुछ मिलता जुलता आता है तो तुम्हें फ़ायदा होना चाहिए, ठीक है। चलो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.